Hi welcome to my channel. इस video में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर 18। तो ध्यान दीजिएगा, Aman's income is 20% less than that of Anil. Aman का जो इनकम है वो 20% लेस है अनिल के इनकम से। How much percent is Anil's income more than Aman's income? तो अनिल का इनकम जो है अमन के इनकम से कितना परसेंट ज़्यादा है, ये आपको फाइंड करना है। तो ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर अमन का इनकम किससे लेस है, अनिल के इनकम से। ओके, तो अनिल के इनकम को शुरुआत में हम मानेंगे या तो एक्स या फिर 100। तो 100 मानेंगे तो थोड़ा सा ज़्यादा सिंपल रहेगा, एक्स मानेंगे तब भी सिंपल ही रहेगा, लेकिन समझ में अच्छे से आता है यदि एक्स मानने पर, क्योंकि एक्स जो है एक्चुअल वैल्यू हम मानते हैं। चलिए हम पहले देखते हैं कि 100 मान करके कितना आ रहा है। तो इसको अनिल को मान लेंगे कि 100 रुपीज़ इसके पास, मान लीजिए किसका 100 रुपीज़ इनकम है, ठीक है। तो यदि 100 इनकम है अनिल का, तो 20% यदि लेस करेंगे 100 में से तो अमन का इनकम आ जाएगा, ठीक है। This is Anil's income. तो अमन का हम निकाल लेते हैं इनकम। अमन का जो इनकम होगा, Aman's income is equal to 100 में से माइनस करना पड़ेगा, 100 का कितना निकालना पड़ेगा, 20% परसेंटेज, ठीक है, है कि नहीं? कर रहा है ना कि 100 से लेस है 20%, तो हम 100 में से माइनस करेंगे 20% निकाल करके, यहाँ पर जीरो ये हो जाएगा, ये टू फाइव जो टेन हो गया, फाइव से वन जो फाइव, फाइव जो ट्वेंटी, मीन्स ट्वेंटी फाइनली आएगा, क्योंकि 100 यहाँ पर रखे हैं तो माइनस कर दीजिए, मिलेगा आपको 80, मीन्स 80 आ गया अमन का इनकम। अब आपको पता चल रहा होगा कि अब नहीं पूछा क्या है यहाँ पर कि how much percent is Anil's income. अब अनिल का जो इनकम है वो अमन के इनकम से कितना परसेंट ज़्यादा है। आप ये मत डायरेक्टली कह दीजिएगा कि 20% ज़्यादा है, ऐसा नहीं होता, आपको निकालना पड़ता है, ठीक है। तो परसेंटेज कितना ज़्यादा है ये निकालने के लिए हम करते क्या हैं, ये देखते हैं कि अनिल का इनकम अमन से कितना ज़्यादा है, तो 20 ज़्यादा है, होल अपन, ओके। नीचे क्या रखते हैं, नीचे रखते हैं कि जिससे कंपैरिजन करना होता है उसका वैल्यू नीचे रखते हैं। तो हमें अमन का वैल्यू का कंपैरिजन करना है तो अमन वाले का वैल्यू यहाँ नीचे रखेंगे, ठीक है। यहाँ क्या फाइंड करना है, अनिल्स इनकम। अनिल का इनकम जो है मोर देन अमन्स इनकम, तो अमन के इनकम से कंपैरिजन करना है कि अमन का इनकम से अनिल का इनकम कितना ज़्यादा है, इसीलिए हम नीचे रखेंगे अमन का इनकम, ठीक है, multiply by 100, this will give you the percentage required. Two one जा टू, ये हो जाएगा टू फोर जा एट एंड फोर टू जा फाइव जा, सो ट्वेंटी फाइव परसेंट। इसका मतलब कि अनिल का इनकम जो है 25% ज़्यादा है अमन के इनकम से। यदि आप एक्स मानोगे तब भी आपका आंसर सेम आएगा। Let us do it by assuming Anil's income by, तो यदि हम मानते हैं अनिल का इनकम एक्स रुपीज़, मान लीजिए कि अनिल का इनकम कितना है एक्स रुपीज़, तो हम एक्स में से माइनस करेंगे 20% तो मिल जाएगा अमन्स का income. Let us find Aman's income.
This is Anil's. So Aman's income हो जाएगा आपका एक्स माइनस ट्वेंटी परसेंट, किसका, एक्स का ही निकालना पड़ेगा ट्वेंटी परसेंट और एक्स में से माइनस करना पड़ेगा, तो ये जीरो जीरो कैंसिल हो गया, टू जा टू, टू फाइव जा टेन, फाइव से इधर मल्टीप्लाई करेंगे, five x minus five x minus x upon five, तो आपको मिल जाएगा four x upon five, and this will be the income of Aman's income, means Aman income. Now अब यहाँ पर हमें फाइंड करना है कि अनिल का इनकम कितना ज़्यादा है अमन के इनकम से। तो पहले हमें ये निकालना पड़ेगा कि सच में कितना ज़्यादा है, मतलब अनिल का इनकम सच में कितना ज़्यादा है। तो निकाल लीजिए difference, x minus four x one five, ऐसा करेंगे डिफरेंस, मीन्स अनिल का इनकम ज़्यादा है ऑलरेडी हमें पता है, इसलिए अनिल का इनकम को पहले रखेंगे माइनस अमन का इनकम होल अपान नीचे रखेंगे अमन का इनकम, क्योंकि आपको अमन के इनकम से ही पता करना है कि कितना परसेंट ज़्यादा है। तो यहाँ पर लिखना होगा four x upon five multiplied by hundred, you will get the same answer. Multiply करिए यहाँ पे five x minus five x minus four x means x upon five whole upon four x upon five multiplied by hundred. यहाँ देखिए फाइव फाइव से कैंसिल हो जाएगा और एक्स एक्स कैंसिल हो जाएगा, and finally you will get one upon four multiplied by hundred and four one जा फोर एंड फोर टू जा ट्वेंटी फाइव, मीन्स ट्वेंटी फाइव परसेंट आ जाएगा डेफिनेटली। तो आपका यहाँ भी ट्वेंटी फाइव परसेंट आ रहा है, यहाँ भी ट्वेंटी फाइव परसेंट, तो कोई भी एक मतलब मेथड लगा करके आप फाइंड कर सकते हैं ये क्वेश्चन का आंसर। ओके, तो होप के पसंद में आ चुका होगा। मुझे लगता है कि आपको ये वाला ज़्यादा पसंद आएगा क्योंकि ज़्यादा सिंपल लग रहा होगा आपको। तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए मुझे कि कौन सा आपको इसमें से प्रोसेस आसान है और अच्छा है आपके लिए। Thank you so much for watching, bye.